हेलो बच्चों, let's read the question. In Ruscus the modification is, Ruscus में हमें मॉडिफिकेशन पूछा गया है। ऑप्शन दिए गए हैं phyllode, cladode, offset and sucker. Key concept is आपको नॉलेज होनी चाहिए अबाउट स्टेम मॉडिफिकेशंस के बारे में कि स्टेम किस किस तरीके से मॉडिफाई कर रही है, एंड समवट लीफ मॉडिफिकेशन के बारे में भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, वो भी एक अप्रोच हो सकती है। तो स्टेम मॉडिफिकेशंस आपको पता होने चाहिए। स्टेम जो है वो मॉडिफाई करती है नंबर ऑफ वेज ताकि अपने एनवायरनमेंट में बढ़िया तरीके से रह सके, उसको अडॉप्ट कर सके। जैसा देश वैसा भेष ना, जहाँ रहेगी उसी तरफ से उसी तरीके से स्टेम, रूट या लीफ कोई भी ले लो, सब मॉडिफाई करते हैं। सो, आपको स्टेम मॉडिफिकेशन पता होना चाहिए and you should know about leaf modifications also, क्योंकि लीफ भी जो है वो मॉडिफाई करती है according to their environment. So stem जो है वो एरियल होती है, सब एरियल होती है और अंडरग्राउंड होती है। एरियल स्टेम की अगर बात करते हैं तो एरियल स्टेम मॉडिफाई कर सकती है इनटू सेवरल वेज, जैसे कि ये मॉडिफाई कर सकती है टू फॉर्म टेंड्रिल्स, ये टेंड्रिल बना सकती है ताकि जो वीक स्टेम है वो क्लाइंब कर सके, उन्हें सपोर्ट प्रोवाइड किया जा सके। एंड ये जो है, अ, अ, डेवलप हो सकती है इनटू थॉर्न्स। तो थॉर्न्स का जो मकसद होता है वो दो होते हैं, एक तो होता है ब्राउजिंग, जो एनिमल्स है ना उनको दूर भगाया जा सके, क्योंकि जो एनिमल्स होते हैं वो तो अपना पेड़ को ऐसे हार्म करते हैं ना, आके खाते पीते हैं और निकल लेते हैं। तो थॉर्न्स का क्या मकसद होता है, क्योंकि ये पॉइंटेड होते हैं ताकि एनिमल्स को दूर भगाया जा सके। और दूसरा होता है ट्रांसपिरेशन को कम करना। और एक होता है फाइलोक्लेड, जो मॉडिफिकेशन होता है एरियल स्टेम का वो होता है फाइलोक्लेड, एंड एक और होता है Cladode. इसके अलावा भी बहुत सारे होते हैं, Cladode होता है। फाइलोक्लेड और Cladode जो है एक जैसे से होते हैं, लेकिन इनमें कुछ स्लाइट डिफरेंसेस रहते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। एंड, uh, बात करते हैं अगर, uh, अंडरग्राउंड स्टेम की, तो वो राइजोम बना सकती है, ट्यूबर बना सकती है। एंड अगर हम बात करते हैं सब एरियल स्टेम की, तो वो Offset बनाती है, सकर बनाती है, रनर्स बनाती है। लीफ मॉडिफिकेशंस में भी टेंड्रिल्स बन सकते हैं, स्पाइंस बन सकते हैं। स्पाइंस का मक्स-, मकसद बच्चों और थोन्स का एक ही होता है, बस डिफरेंस इतना है कि थोन जो है वो स्पेन, स्टेम मॉडिफाई होती है और स्पाइंस में लीफ मॉडिफाई होती है। मकसद एक है, ट्रांसपिरेशन और ब्राउजिंग एनिमल्स को दूर भगाना। तीसरा एक जो इसमें मॉडिफिकेशन होता है लीफ का, वो होता है Phyllode, it forms phyllode. अब Phyllode, फाइल, फाइलोक्लेड और Cladode एक जैसे दिखते हैं, लेकिन सब में डिफरेंसेस रहते हैं। We will discuss about cladode first कि Cladode क्या है। This is cladode जो आपको यहाँ पे तस्वीर दिखाई गई है, ये क्या है, स्टेम का मॉडिफिकेशन है। होता क्या है यहाँ पे, मेन स्टेम तो बच्चों नहीं होती है यहाँ पे मॉडिफाई, जैसे फाइलोक्लेड में पूरा का पूरा जो स्टेम होता है including main stem and branches, पूरा का पूरा मॉडिफाई हो जाता है। यहाँ पे जो मेन ब्रांच रहती है या मेन जो स्टेम रहती है वो मॉडिफाई नहीं होती है, वो एज it is रहती है। This is main stem. होता क्या है, जो ब्रांचेस होती हैं, this is scaly leaf, this is leaf, scaly leaf है ये, this is scaly leaf.
ये मॉडिफाई हो जाती हैं, जो स्टेम होती हैं, सॉरी जो स्टेम होती हैं वो मॉडिफाई हो जाती हैं, वो फ्लैट लीफ लाइक स्ट्रक्चर बना लेती हैं। अब वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर बना रही है तो वो लीफ वाला काम भी करेंगी, क्या करेंगी, फोटोसिंथेसिस करेंगी। और बन क्यों रही हैं, ताकि पानी का लॉस कम हो, हो सके, क्योंकि लीफ अगर होएगी तो उसमें स्टोमेटा प्रेजेंट होएँगे, स्टोमेटा होएँगे तो पानी का लॉस होएगा, और अगर स्टेम फोटोसिंथेसिस करेगी तो स्टोमेटा ऑटोमेटिकली कम हो जाएँगे, स्टेम में कहाँ इतने होते हैं, तो वहाँ पे ट्रांसपीरेशन कम हो जाएगा। तो इसीलिए Cladode में मॉडिफिकेशन हो रहा है पानी के लॉस को कम करने के लिए। तो यहाँ पे लीफ जो है, लीफ मतलब नॉट लीफ, स्टेम जो है वो मॉडिफाई हो जाती है, मेनली ब्रांचेस जो है वो मॉडिफाई हो जाती हैं और लीफ लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं। तो जो ये आपको दिख रहा है ये है Cladode. आपको लगेगा देख के इनिशियली ये क्या है, ये पत्ती है, लेकिन ये पत्ती नहीं है, ये स्टेम है जो मॉडिफाई हो गई है। और ये कैसे आप प्रूफ करेंगे कि ये एक स्टेम है, क्योंकि इसके जो मिडल होता है, मिडल में क्या लगता है, इसके मिडल में फ्लावर लगता है। कभी देखे हो लीफ के मिडल में फ्लावर लगते हुए? लग ही नहीं सकता। फ्लावर हमेशा स्टेम पे लगता है, क्योंकि स्टेम पे क्या प्रेजेंट रहती है, एक्सिलरी बड प्रेजेंट रहती है, वहाँ से फ्लावर डेवलप होता है। तो यहाँ पे एक्सिलरी बड होती है जहाँ से फ्लावर डेवलप होता है, क्योंकि एक्सिलरी बड हमेशा ही स्टेम पे है, तो स्टेम पे ही फ्लावर आ रहा है। तो इसी से प्रूफ होता है कि जो ये लीफ आपको दिखाई दे रही है ये क्या है, ये एक मॉडिफाइड स्टेम है जिसे हम Cladode बोलते हैं। और ये आपको किसमें देखने को मिलता है, ये आपको मिलता है Ruscus के अंदर। फाइन, ये आपको मिलेगा Ruscus के अंदर। एंड, uh, जो Phylloclade है उसमें पूरा का पूरा जो स्टेम है including main stem and, uh, branches सारे के सारे मॉडिफाई हो जाते हैं। एंड जो, uh, Phyllode होता है ये लीफ का मॉडिफिकेशन होता है। यहाँ पे जो लीफ की पिटियोल पार्ट होता है वो मॉडिफाई हो जाता है और वो फोटोसिंथेसिस करने लग जाता है। हालाँकि Phylloclade, Cladode और Phyllode तीनों का ही सेम काम है कि इन्हें ट्रांसपिरेशन को कम करना है बस, और लीफ के फंक्शन को लेना है, ये काम है तीनों का। तो Ruscus में कौन सा मॉडिफिकेशन है, Cladode है, फ्लाई, Phyllode तो है ही नहीं, Phyllode तो लीफ का मॉडिफिकेशन है, Offset और रनर ये तो स्टेम के दूसरे मॉडिफिकेशन है। तो Ruscus में आपको Cladode मिलेगा। तो इसके साथ ही हमारा राइट आंसर क्या बन जाता है, सेकंड बन जाता है, जो कि है Cladode. I hope you understood it well. All the best.